Diwali के इस बड़े मौके में काफ़ी सारे फिल्में आने वाली है, जिसका हाइप भी काफ़ी तगड़ा बना हुआ है, जो इस दिवाली बॉक्स ऑफिस के हर एक रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए तैयार है। सो लेजेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा दिवाली 2024 में आने वाली 10 बड़ी फिल्मों के बारे में। सो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करना। एंड गाइस, आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल प्रेस कर दीजिए। So without wasting any time video को जल्द से स्टार्ट करते हैं। नंबर 10 में आता है का। ये इंडियन तेलुगु लैंग्वेज की आने वाली एक एक्शन थ्रिलर मूवी है, जिसका डायरेक्टर है सुजीत एंड संदीप, जिसके अंदर आपको किरण अब्बाभरम, तानवी राम एंड नयन सारिका के साथ और भी कलाकार देखने को मिलेंगे, जो बेसिकली एक बड़ी पैन इंडिया फिल्म है, जिसको 31 अक्टूबर को रिलीज किया जाएगा। नंबर 9 में आता है Adiparvam. दिवाली के मौके में रिलीज होने वाली एक लौती फीमेल ओरिएंटेड मूवी है Adiparvam, जहां पर डायरेक्टर है संजीव मैगुदी, स्टारिंग लक्ष्मी मंचू एंड आदित्य ओम, जिसको तेलुगु एंड कन्नड़ा लैंग्वेज में सिनेमा घरों में 31 अक्टूबर को रिलीज किया जाएगा।
ఉంటాడు. ఆడు మంత్రతంత్రాలు తెలిసినోడు.
ఎవరిని ఎట్లా ఎదుర్కోవాలో ఈ నాగమ్మకి బాగా తెలుసు.
नंबर 8 में आता है Bloody Beggar. Bloody Beggar एक अपकमिंग इंडियन तमिल लैंग्वेज की कॉमेडी ड्रामा मूवी है, जिसका डायरेक्टर है शिवा बालन मुथुकुमार, जिसको जेलर के डायरेक्टर निल्सन ने प्रोड्यूस किया है, जो एक यूनिक कॉन्सेप्ट की मूवी है जो सिनेमा घर में दिवाली के मौके में आने वाली है। नंबर 7 में आता है brother. साउथ के एक बड़े कलाकार जयम रवि, जो सीरन के बाद अब brother के अंदर नजर आए एंड brother जयम रवि की आने वाली काफी बड़ी मूवी है, जिसको अपनी बेहतरीन डायरेक्शन दिया है एम राजेश ने, जहां पर फिल्म के अंदर जयम रवि, प्रियंका मोहन एंड राव रमेश के साथ और भी कलाकार नजर आए, जो एक्चुअली एक अपकमिंग इंडियन तमिल लैंग्वेज की फिल्म है, जिसको सिनेमा घरों में सिर्फ तमिल लैंग्वेज में ही देखने को मिलेगी। एंड ये मूवी 31 अक्टूबर को दिवाली के मौके में रिलीज होने वाली है।
அமுதா அமுதா கை பிடிச்சா என்ன புதுசா செதுக்க ஆரம்பிச்சா, சரியா என்ன புரிஞ்சேதானே காதலிச்சா.
नंबर 6 में आता है zebra. दिवाली 2024 के मौके में एक और तेलुगु लैंग्वेज की मूवी रिलीज के लिए तैयार, जिसका नाम है zebra and zebra Indian Telugu language की आने वाली एक एक्शन थ्रिलर मूवी है, जिसको डायरेक्शन दिया है ईश्वर कार्तिक ने, स्टारिंग सत्यदेव, सत्यराज धनंजय एंड प्रियंका भवानी, जहां पर इस मूवी के म्यूजिक को कंपोज किया है रवि बसरूर ने और ये तेलुगु एंड हिंदी के साथ और भी काफी सारे लैंग्वेजेस में आने वाली, जिसका रिलीज डेट है दिवाली 2024।
नंबर 5 में आता है लकी भास्कर। Dulquer Salmaan की मोस्ट एंटिसिपेटेड मूवी होने वाली है लकी भास्कर, जिसके लिए ऑडियंस बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। और लकी भास्कर पहले 7 सितंबर को आने वाला था, अब पोस्टपोन होने के बाद मेकर्स ने नई रिलीज डेट अनाउंसमेंट की, जिसका न्यू रिलीज डेट है 31 अक्टूबर 2024। सो Dulquer Salmaan की film Lucky Baskhar Telugu language की आने वाली एक ड्रामा थ्रिलर मूवी है। एंड इस मूवी का डायरेक्टर है बिंकी अतलू, जिसके अंदर Dulquer Salmaan, मीनाक्षी चौधरी एंड सूर्या श्रीनिवास के साथ और भी कलाकार नजर आएंगे, जिसका स्टोरी है एक ऑर्डिनरी मैन की जो बेसिकली एक बैंक एम्प्लॉय है और अनफॉर्चुनेटली उसके खाते में अनगिनत पैसा आ जाता है। अब ये पैसा कैसे आता है एंड उस पैसे का क्या करते हैं ये तो फिल्म देखने के बाद ही हमें पता चलेगा, जिससे एक्सपेक्टेशन भी काफी ज्यादा है एंड ऑडियंस इस मूवी के लिए बड़ी बेसब्री से इंतजार भी कर रहे हैं। और अब ये इंतजार खत्म होगी क्योंकि लकी भास्कर आने वाली है 31 अक्टूबर को।
Common middle class Indian man.
He's more reliable. He's more eligible.
Number 4 में आता है Amraan। दिवाली 2024 की एक लौती बायोग्राफिकल मूवी है Amraan, जो अक्टूबर के एंड में आने वाली शिवा कार्तिकेय की मच अवेटेड मूवी है, जिसका डायरेक्टर है राजकुमार परशुराम, जिसके अंदर शिवा कार्तिकेय के साथ Sai Pallavi lead role play करने वाले हैं। एंड इस मूवी को Raj Kamal films and Sony pictures के बैनर तले काफी बड़े स्केल के साथ बनाया गया है, जिसका स्टोरी मेजर मुकुंद भरतराजन के ऊपर बेस्ड होगी, जिसके अंदर आपको तगड़े लेवल के एक्शन सीक्वेंस एंड वॉर भी देखने को मिलेंगे। एंड Amraan 150 से 200 करोड़ की बजट के साथ बनने वाली एक बड़ी पैन इंडिया फिल्म, जिसको दिवाली 2024 के मौके में रिलीज किया जाएगा। नंबर 3 में आता है Bagheera. Bagheera Indian Kannada language की आने वाली एक एक्शन थ्रिलर मूवी है, जिसके अंदर आपको एक्शन सीक्वेंस ब्रूटल लेवल के देखने को मिलेंगे, जो बेसिकली एक पॉपुलर कन्नड़ा एक्टर Sri Murali की आने वाली मच अवेटेड मूवी है, जिसको डायरेक्शन दिया है सूरी ने एंड स्टोरी लिखा है प्रशांत नील ने, जहां पर होम्बले फिल्म्स के बैनर तले इस मूवी को 80 से 100 करोड़ की बजट के साथ बनाया गया है, जो साउथ इंडस्ट्री से आने वाली काफी बड़ी मूवी है एंड इंतजार भी ऑडियंस बड़ी बेसब्री से कर रहे हैं, जिसको लेकर कंफ्यूजन है कि ये सलार एंड KGF से कनेक्टेड होगी, लेकिन ये पूरी डिफरेंट मूवी है जिसका स्टोरी जस्टिस के ऊपर बेस्ड होने वाली है। एंड इस मूवी को दिवाली के मौके में पैन इंडिया स्केल पर रिलीज किया जाएगा।
ಭಯ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ವಾ?
ಕನ್ನಡಿಯಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನ ನೋಡ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಭಯ ಪಡಲ್ಲ.
नंबर 2 में आता है Singham Again. Singham Again India की सेकेंड मोस्ट एंटिसिपेटेड मूवी है, जिसके लिए ऑडियंस काफी समय से इंतजार कर रहे हैं। जो सिंघम सीरीज का थर्ड इंस्टॉलमेंट है और ये ajay devgn की आने वाली मच अवेटेड मूवी है, जिसका डायरेक्टर है रोहित शेट्टी और ये रोहित शेट्टी की कॉप यूनिवर्स का हिस्सा भी है। Starring Ajay Devgn, Kareena Kapoor, Deepika Padukone, Ranveer Singh, Akshay Kumar, Tiger Shroff, Arjun Kapoor and Jackie Shroff. इसके अलावा चुलबुल पांडे यानी कि Salman Khan का कैमियो भी देखने को मिल सकता है, जो बॉलीवुड की आने वाली काफी बड़ी मूवी है, जिसका बजट अपडेट के अकॉर्डिंग 300 से 350 करोड़ का है और ये मूवी सिनेमा घरों में 1 नवंबर को दिवाली के मौके में रिलीज होने वाली है। नंबर 1 में आता है Bhool Bhulaiyaa 3। इंडिया की मोस्ट एंटिसिपेटेड मूवी है Bhool Bhulaiyaa 3, जिसके लिए ऑडियंस काफी ज्यादा एक्साइटेड है और ये भूल भुलैया सीरीज का तीसरा इंस्टॉलमेंट होने वाला है, जिसके पहले दो पार्ट्स को ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है और अब बारी है तीसरे पार्ट की, जो इस दिवाली रिलीज के लिए तैयार है, जिसको अपनी बेहतरीन डायरेक्शन दिया है अनीस बाज़मी ने, जो बेसिकली हिंदी लैंग्वेज की आने वाली एक हॉरर कॉमेडी मूवी है। Starring Kartik Aaryan, Triptii Dimri, Madhuri Dixit and Vidya Balan. So Bhool Bhulaiyaa 3 Singham Again के साथ 1 नवंबर को काफी तगड़ी क्लैश करने वाली है एंड इस दिवाली के बड़े मौके में एक बड़ा कंपटीशन भी देखने को मिलेगा इन दोनों फिल्मों के बीच में एंड इन दोनों फिल्मों का हाइप भी काफी तगड़ा बना हुआ है, जो समय के साथ साथ और भी ज्यादा बिल्डअप होता जा रहा है, जो 1 नवंबर दिवाली के मौके में रिलीज होने वाली है। सो यही था दिवाली के मौके में आने वाली 10 बड़ी फिल्में। इनमें से कौन से फिल्म के लिए आप बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। और आपको अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना और आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करना मत भूलना, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सो आज के लिए इतना ही, चलिए वीडियो को खत्म करते हैं।